Hello friends, Surin solid construction में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सूजा सुरीन और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिज़ाइंस जो आपको हेल्प करता है आपका नया घर बनवाने में। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आप मेरा चैनल पहले से देखते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर कर दें ताकि और लोगों तक हमारा ये वीडियो पहुंच सके। तो आज का जो प्लॉट आप देख रहे हैं, देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, बहुत ही बड़ा प्लॉट है, 131 फीट लंबा ये प्लॉट है, बट जो हमारा बिल्डअप एरिया है वो सिर्फ और सिर्फ 40 फीट ही है। तो आप देख सकते हैं कि तीनों साइड से ये जो आपका आपके सामने प्लॉट है वहाँ आपको पता चलेगा कि तीनों साइड से घर बने हुए हैं और पीछे जाने का रास्ता जो है वो यही जो 10 मिनट का 10 फीट का वाइड हमने रास्ता छोड़ा है वही है। तो फ्रेंड्स, जो मेन गेट है वो आगे की तरफ है, जहाँ 10 फीट वाइड दिख रहा है आपको, उससे आगे की तरफ। तो सबसे पहले हम आपको बता दें 30 फीट चौड़ा और 40 फीट लंबा में इसका बिल्डअप एरिया बनाया गया है। दो तरफ से गेट दिए गए हैं, चार बी एच के का ये कमरा है और बाहर से एक पूजा रूम दिया गया है। और स्टेयर्स जो है वो नहीं दिए गए हैं क्योंकि स्टेयर्स जो है वो बाहर से दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको हम बता दें कि ये मेन गेट जो है आपका दो है, एक इधर से आप जो बीच में जो मेन गेट देख रहे हैं वही इसका मेन गेट है एक, और एक जो है जो आपका पाथवे था दस फीट का, उधर से जो मेन गेट है वो है जो कि ड्राइंग एरिया की तरफ खुलता है। तो जो पहला बेडरूम आपको दिख रहा है पूजा रूम के जस्ट बगल वाला, ये हम आपका बेडरूम जो है उसके जस्ट बगल से पाथवे है और ये जो बेडरूम है वो तेरह फीट बाई ग्यारह फीट लंबा है। और उसके जस्ट बगल में आपको एक कॉमन बाथरूम मिलेगा जो कि चार फीट बाई आठ फीट का है। और ये जो दूसरा बेडरूम है ये आपको उसके जस्ट बाथरूम के जस्ट बाद मिलेगा। आप पासेज जो था आपका एंट्रेंस गेट का, उसके जस्ट बगल में आपको 10 बाई 10 फीट का किचन और ये 17 बाई 15 फीट का आपको डाइनिंग एरिया देखने को मिलता है, जिसका दरवाज़ा जो है आपका पाथवे की तरफ खुलेगा। ग्यारह बाई ग्यारह फीट का ये रूम है जो कि डाइनिंग की तरफ खुलता है और उसके जस्ट बगल में एक मास्टर बेडरूम है जो कि 12 फीट बाई 11 फीट का है, जिसके साथ हमने अटैच बाथरूम दिया हुआ है। और उसके जस्ट बगल में कॉर्नर साइड में आपको देखने को मिलेगा तेरह फीट बाई ग्यारह फीट का एक और रूम। तो कुल मिला के हमारे पास चार रूम हो गए और जो बाथरूम्स हैं वो आपके पास दो बाथरूम हो गए, एक अटैच और एक कॉमन। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये प्लान हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप ज़रूर बताएं कि अगर आपके पास भी ऐसा प्लॉट होता तो क्या आप भी इस तरह का प्लान करके अपना घर बनवाते। घर के पीछे जाने के लिए जो है हमने 10 फीट का 10 फीट का पाथ रोड जो है वो छोड़ रखा है, ताकि आप जब पीछे की तरफ जो एरिया में घर बनवा लें, जो बाकी जो छोड़ा हुआ ज़मीन था उस पर घर बनवाएं तो वहाँ जाने का रास्ता आपको मिल जाए। कार पार्किंग जो है वो भी अंदर की तरफ ही जाएगी और जो कार है वो जो है दस फीट वाले रास्ते से अंदर की तरफ चली जाएगी।
तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो था हमारा इस घर का बेस प्लान पे था। अगला वीडियो जो होगा हमारा इसका फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर पे होगा।